तो इस तो आप में से सभी को मोज अप्लिकेशन के अंदर अपने प्रोफाइल पर ट्रेंडी मोजी और न्यू मोजी मिला होगा ठीक है न्यू मोजी कब मिलता है और ट्रेंडी मोजी कब मिलता है और कभी कभी क्या होता है ट्रेंडी मोजी न्यू मोजी जो होता है वो अपने प्रोफाइल से अपने आप हट भी जाता है ठीक है तो इसकी क्या वज़ा होती है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि यह बेज जो है वो कैसे मिलते है तो न्यू मोजी जो होता है वो न्यू बंदों के आने की जो न्यू यूजर आते हैं नए बंदे जूटते हैं मोज एपलिकेसन में और अपने नई आईडी बनाते हैं उनको न्यू मोजी दिया जाता है वो तीन चार दिन में अपने प्रोफाइल पर आ जाता है ठीक है तो जब भी वीडियो पांच अपलोड कर देता है मोज पर क्रियेटर प्रोग्रम में एपलाई कर देता है उसके बाद दूसरे दिन मॉर्निंग में न्यू मोजी बेज जो हता है उनके प्रोफाल में आ जाता है ये बात हो गई न्यू यूजर के लिए जिसको न्यू मोजी मिलता है अगर आप ओल्ड यूजर हो तो आपको ये बेज नहीं मिलने वाला न्यू मोजी वाला ठीक है तो इसके लिए कोई परेशानी वाली बात नहीं है आपको गबराना नहीं है आपको न्यू मोजी नहीं मिला हो ठैंडी मुझे आप कैसे मिलेंगा वो मैंने अल्रेडी तीन-चार वीडियों में बता दिया है लेकिन कभी-कभी क्या होता हैं ट्रेंडी मुझे आपके प्रोफाइल से मिलने के बाद कुछ दिनों में घत जाता है तो इसकी क्या वजा है वो पराइन गौन विडियो मिनिमम् बना लेने है कैसे तो त्रेंडिक पर आपको मैक्सिमम वीडियो बनाएना आए मतलब कि डेली आपको दो-दो वीडियो मिनिमम बना लेनी है ठीक है दो-दो वीडियो आप मिनिमम बना लोगे तो trending hashtag पर दो-दो वीडियो बना होगे तो आपका trending emoji जो होगा वो कभी हटेगा ने वही पर रहेगा ठीक है मिलने के बाद अगर किसको नहीं मिला है तो डेली दो-दो वीडियो आप है trending hashtag पर बना होगे तो तुरंट आपको दो-तीन दिन में trending emoji मिल जाएगा ठीक है दूस्तों तो ये बात हो गई trending emoji और new emoji की ठीक है और आपका जो trending emoji हट जाता है तो गबरानी की बात नहीं है इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी आपकी प्रोफाइल सही सला मत है और आपका जो trending hashtag ना यूज़ करने की वज़ा से trending emoji हट जाता है ठीक है तो हो सके इतना trending hashtag यूज़ करना था कि आपका जो trending emoji बेज है वो अपने profile पर वही का वही राएगा ठीक है दोस्तों तो आज की इस वीडियो में बस इतना वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक कमेंट से ज़रू करना और चैनल पर अगरना हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना दन्यवाद